ही हा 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 हा, अगड़म बगड़म भयंकर। ICAI भाई साहब आप लोगों के लिए बना रहा है एक ट्रैप, और उस ट्रैप में देखना कितने सारे बच्चे फंसेंगे। ICAI पता है कौन है? वो TDLJ देखिए तुमने, शाहरुख खान और अमरीश पुरी वाली, आओ आओ आओ। वैसे ही ICAI दाना डाल डाल के आप लोगों को बुला रहा है और मैं आपको दिखाने वाला हूँ क्या ट्रैप है, विद एग्जाम्पल आप लोगों को यहाँ पे दिखाऊंगा। बस आपने क्या करना है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक टारगेट रखते हैं 1100 लाइक्स का, मुझे पूरा विश्वास है आप लोग जो है लाइक टारगेट अचीव करा देंगे। अब सुनिए क्या है वो ट्रैप, और ध्यान से समझ लीजिए। मैं आपको एक सैंपल दूंगा और सैंपल को आप लोग प्रोजेक्ट कर लीजिएगा पूरे सिलेबस के अंदर। मैं पढ़ाता हूँ CA इंटरमीडिएट और CA फाइनल का Auditing, और दोनों, दोनों ही चीज़ों में ये एप्लीकेबल है। बाकी सब्जेक्ट्स में भी I am sure यही हो रहा होगा, बाकी टीचर से भी आप लोग जो है बातचीत कर सकते हैं। खासकर Auditing में तो मैं आप लोगों को बता ही रहा हूँ कि यही हो रहा है। हो, होता क्या है कि Auditing का सिलेबस चेंज हुआ है, पहले पुराना सिलेबस था, अब नया आया। और पुराने सिलेबस में मान लीजिए एक ऐसे था, एक ऐसे का एग्जांपल लेते हैं, SA 265। नए सिलेबस में भी वो ऐसे है, SA 265। अब कई लोग बोलेंगे वो ऐसे नहीं है भाई, है भाई, चैप्टर नंबर 7 खोल के देखो यार, राइट। माय पॉइंट इज कि भाई पहले SA 265 अलग तरीके से आपके सिलेबस में कवर्ड था, अब अलग तरीके से आपके सिलेबस में कवर्ड है। मैं एग्जाम्पल देता हूँ। दूसरी बात, पहले SA 265 कवर अलग और नया तरीका क्या हुआ, मतलब उसमें भाई कुछ टॉपिक्स कवर होते थे, कुछ नहीं होते थे। इस बार ICAI ने बहुत डिटेल में SA 265 कवर किया, और ऐसे बहुत सारे स्टैंडर्ड्स और हैं जिनकी डिटेलिंग बिल्कुल अलग है ओल्ड सिलेबस से। कई टॉपिक्स हटा दिए, कई टॉपिक्स नए ऐड कर दिए। अब बच्चा क्या करता है, बच्चा क्या करता है भाई, वही पढ़ के जाता है तो टीचर बोल देता है, और टीचर ने पता नहीं भाई पुराने सिलेबस के हिसाब से पढ़ा दिया, या फिर नए सिलेबस में क्योंकि टफ टॉपिक आ गए तो उनको अवॉइड कर दिया और उससे बच्चा फंस जाता है। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। चलिए, तो मैं चैप्टर 7 की आप लोगों से बात करता हूँ, इससे ध्यान से, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से, इधर देखो, इधर देखो please. SA 265, communicating the deficiencies in internal control to those charged with governance and management. Okay, अब इसके अंदर बहुत सारे टॉपिक्स हैं। पहले आता है आपका ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी, डेफिशिएंसी की डेफिनेशन, सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी की डेफिनेशन, एंड then इस टॉपिक को देखिए, ये वो टॉपिक है जो एग्जाम्पल है सीधा सीधा, जहां बच्चे भाई साहब छोड़ जाते हैं या कवर ही नहीं करते या देखते ही नहीं हैं या गिव अप कर देते हैं, और फिर वो ICAI आपसे exam में पूछता है। आई होप आपको ट्रैप समझ में आ गया। ट्रैप ये है कि जिस जिस टॉपिक को आप छोड़ने की सोच रहे हैं, जिस जिस स्टैंडर्ड को आप लोग छोड़ने की सोच रहे हैं, उन्हीं स्टैंडर्ड से आपके पेपर में भर भर के क्वेश्चंस आ रहे हैं। प्लीज इस बात को मजाक मत लीजिएगा, ये WARNING है आप लोगों के लिए। 265 एक ऐसा हिस्सा है जिसको लोग कहते हैं, हैं इग्नोर, हट, गंदा, और फिर यही स्टैंडर्ड जो है आपको आपके exam में दिख जाता है। एग्जैक्टली, राइट। तो प्लीज अब तो देखिए, चलिए SA 265 ने पढ़ा भी होगा, लेकिन क्या आपने ये टॉपिक अच्छे से कवर किया है? Example of matters that auditor may consider in determining whether deficiency और combination of deficiency constitute a significant deficiency. Basically आपको उन exam, उन मैटर्स का एग्जांपल देने को कहा जा रहा है जिसके बेसिस पे ऑडिटर ये डिसाइड करता है कि भाई ये डेफिशिएंसी सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी है या नहीं। अब ये टॉपिक आपके लिए 4 नंबर का आपके पेपर में आएगा। मैं आपको question bank भी दिखाता हूँ। ये हमारा question bank और इस question bank में देखिए ये सेम टॉपिक जो है ICAI के study material में टेस्ट योर नॉलेज के फॉर्मेट में भी आपसे जो है वो पूछा गया है। और ऐसे ही एक और टॉपिक दिखाता हूं आपको, बिल्कुल सिंपल टॉपिक है, Indicators of significant deficiencies in internal control, right. अब ये टॉपिक भी आप अगर मेरा question bank देखेंगे, इसमें फिर से आप लोग देखेंगे ये टॉपिक भी हमने एक सेल्फ टॉपिक बना के, सेल्फ क्वेश्चन बना के आपसे पूछा और डायरेक्ट क्वेश्चन जो है आपसे ये पूछा जाने वाला है। अच्छा, इसके बाद जरा ध्यान से देखिए, ये टॉपिक अगर मैं आपको दिखाता हूँ, ये कम्युनिकेशन वाला, इसमें तो आप मेरी ओल्ड रिवीजन वीडियो भी देख लीजिएगा, मैंने उस पर मार्क करके बोला था कि भाई ये वाला क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में ज़रूर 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 आएगा। एंड प्लीज़ चेक सितंबर 24 का क्वेश्चन नंबर 6A का और वाला part, you will find a question based on this topic, right. और बच्चे इसको भी बड़े इग्नोर करके चले जाते हैं और यही गलती है बच्चों, यही ट्रैप है कि आप सोच रहे हो कि ICAI वो पूछेगा जो आप पढ़ के आ रहे हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ICAI मित्रों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, वो पूछेगा जो आप छोड़ रहे हो। और ये pattern आप सीए फाइनल में भी देख सकते हैं, ca inter में भी देख सकते हैं। कोने कोने से उठा के ICAI क्वेश्चंस पूछ रहा है उन स्टैंडर्ड से जिनको हम इंपॉर्टेंट नहीं समझते हैं, उन स्ट-, और स्टैंडर्ड के अंदर वो टॉपिक जिनको हम इंपॉर्टेंट नहीं समझते हैं, राइट। तो प्लीज़ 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 आप लोग किसी भी हाल में इन टॉपिक्स को छोड़ के ना जाएं, अच्छे से पढ़ाई करें, एकदम मोटिवेटेड रहें, कवरेज बढ़िया होनी चाहिए। अगर आप मेरी बात करेंगे, आप मेरे स्टूडेंट से पूछ सकते हैं क्या हमने ये स्टैंडर्ड कवर किया है अच्छे से या नहीं किया है। भाई आप लोग पूछ लीजिए, मैं तो कह रहा हूँ आप लोग फीडबैक ले लो यार, मैं बोलूंगा तो बुरा लगेगा ना भाई। मैंने तो इस सारे टॉपिक्स बहुत अच्छे से अपने बच्चों को कवर कराए हैं, इवन याद भी करवाए हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल इसी टॉपिक की अगर मैं बात करता हूँ, ये टॉपिक मैंने बहुत अच्छे से बच्चों को याद भी करवा रखा है कि कैसे आप लोगों ने एग्जाम में लिख के आना है। जैसे कि misstatement leading to misstatement, sorry deficiency leading to misstatement, deviation leading to fraud, deviation leading to estimates, complexity in estimates, इस तरीके से मैंने पूरी की पूरी चीज़ें याद भी करवा रखी हैं। इसमें आर आर आर, ई, ऐसे ऐसे शॉर्ट कोड्स कुछ मजाक वाले बना रखे, मजाक के बना के याद भी करा रखे हैं। अब आप लोगों ने करा है कि नहीं भाई, प्लीज़ एक बार चेक कर लीजिएगा। और फिर से बोल रहा हूँ, जिन स्टैंडर्ड्स को आप छोड़ रहे हैं, उस स्टैंडर्ड्स के अंदर जो टॉपिक आप छोड़ रहे हैं वही आपसे एग्जाम में ICAI पूछ रहा है। यही ICAI का बहुत बड़ा ट्रैप है और आपने इस ट्रैप में फंसना नहीं है, बिल्कुल भी फंसना नहीं है, ठीक है जी। अब आप लोगों ने क्या करना है, अब आप लोगों ने जल्दी से edu ninety one dot O R G visit करना है, अपने दोस्तों को रेफर करना है कि CA inter सी फाइनल की क्लासेस एडू नाइनटी वन से लें और mock test papers dot com visit करके वहाँ पे मॉक टेस्ट के लिए भी अपने आप को एनरोल कर लीजिए। ओके, चलो जी, ये तो मेरा plug in. Thank you very much, stay connected, stay जय हिंद मित्रों। और हाँ, सीखते रहें क्योंकि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। Bye bye and take care, God bless you.